स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब पर चैनल पर। और इस चैनल पर हम कर्मचारियों से संबंधित जितने भी कंडक्ट रूल हैं, सेवा से संबंधित नियम हैं, वो अपलोड करते रहते हैं। आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि जो कर्मचारी है उसको सर्विस के दौरान यदि कोई क्रियाकलाप करना है, कोई एक्टिविटी करना है, कोई पढ़ना है या किसी पार्टिसिपेट करना है किसी संगठन में, तो उसके लिए वो ऐसे कौन-कौन से क्रियाकलाप हैं जिनके लिए एक कर्मचारी को सेवा में रहते हुए अनुमति या स्वीकृति लेनी पड़ती है। इस वीडियो के माध्यम से हम बताएंगे कि वो ऐसे कौन-कौन से काम हैं जिनके लिए स्वीकृति यानी सैंक्शन लेनी पड़ती है, अनुमति लेनी पड़ती है, वो कौन-कौन से कार्य हैं। इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि एक सरकारी कर्मचारी को कौन-कौन से काम करने के लिए अपने एम्प्लॉयर, अपने नियोक्ता से स्वीकृति या अनुमति लेनी पड़ती है। पूरी वीडियो को अंत तक देखें, तभी आपको पता चल पाएगा कि कौन-कौन से ऐसे कार्य हैं जिनके लिए एक सरकारी कर्मचारी को सरकार से परमिशन लेनी पड़ती है काम करने के लिए। पूरी वीडियो को देखने से पहले आप सभी से निवेदन है कि हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करें। आज चलिए शुरू करते हैं कि ऐसे कौन-कौन से क्रियाकलाप हैं जिनके लिए परमिशन लेनी पड़ती है। सबसे पहला जो क्रियाकलाप है, एक्टिविटी है, विश्वविद्यालय से उपाधि प्राप्त करने हेतु शैक्षिक संस्थान अथवा अध्ययन पाठ्यक्रम में प्रवेश लेने हेतु परमिशन लेनी पड़ेगी। यदि कोई कर्मचारी सेवा में है और वह पढ़ना चाहता है तो वह उसको परमिशन लेनी पड़ेगी अपने नियोक्ता की। यदि वो परमिशन नहीं लेता तो उसके खिलाफ कोई ना कोई कंडक्ट रूल के तहत कार्रवाई हो सकती है। बात करते हैं दूसरी एक्टिविटी की। यदि नागरिक रक्षा सेवा में भर्ती होने हेतु भी एक कर्मचारी को अपनी सरकार या नियोक्ता या विभाग से परमिशन लेनी पड़ेगी। सेंट जॉन एम्बुलेंस ब्रिगेड का सदस्य बनने के लिए जो नामांकन होता है उसके लिए भी एक कर्मचारी को अपने विभाग से परमिशन लेनी पड़ेगी। इसी प्रकार जो एक और जो कार्य हैं, क्रियाकलाप हैं, वो आपकी वीडियो स्क्रीन पर हैं। प्रादेशिक सेना में भर्ती होने के लिए भी आपको परमिशन लेनी पड़ेगी। होम गार्ड संगठन में भर्ती लेने होने के लिए परमिशन अपने विभाग से लेनी पड़ेगी। भारत विदेशी सांस्कृतिक संगठन द्वारा संचालित विदेशी भाषा की कक्षाओं में भाग लेने या सम्मिलित होने के लिए भी आपको अपने विभाग से परमिशन लेनी पड़ेगी। किसी समाचार पत्र व अन्य आवधिक प्रकाशन या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का पूर्ण या आंशिक स्वामित्व अथवा संपादन अथवा प्रबंधन करने या सम्मिलित होने के लिए भी आपको परमिशन की आवश्यकता होती है। किसी व्यक्ति, समिति या प्राधिकारी द्वारा आयोजित की गई किसी जांच में साक्ष्य प्रस्तुत करने के लिए भी आपको परमिशन की, अपने डिपार्टमेंट से परमिशन की आवश्यकता होती है। इसी प्रकार जो नौवीं एक्टिविटी है, अंशदानों को मांगने या स्वीकार करने, अन्यथा स्वयं को किसी उद्देश्य अनुसरण में जो जो कुछ भी हो नगद के रूप में या वस्तु के रूप में किसी निधियों या अन्य उगाहियों को इकट्ठा करने में सहयोगी बनने के लिए भी आपको परमिशन लेनी पड़ेगी। निकट रिश्तेदारों, व्यक्ति दोस्तों से उपहार स्वीकार करने के लिए जब उपहारों की मूल्य निर्धारित सीमा से अधिक हो तो आपको परमिशन की आवश्यकता पड़ती है। विदेशी एजेंसियों द्वारा चलाए जाने वाले पुस्तक क्लबों की सदस्यता स्वीकार करने हेतु भी आपको विभाग की परमिशन की ज़रूरत पड़ेगी। किसी प्रकार का मानार्थ या मानदेय, स्वास्थ्य वाचनिक संबोधन प्राप्त करने अथवा शंसा पत्र स्वीकार करने, स्वयं अथवा किसी अन्य सर, सरकारी अधिकारी के सम्मान में आयोजित मनोरंजन कार्यक्रम में उपस्थित होने हेतु भी आपको विभाग से परमिशन लेनी पड़ेगी। अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त यदि आप कोई करते हैं, कर्मचारी करता है तो उसको विभाग से परमिशन लेनी पड़ेगी। किसी भी व्यवसाय अथवा व्यापार में प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से भाग लेने अथवा कोई निर्वाचित पद धारण करने अथवा किसी भी निकाय में निर्वाचित कार्यालय के लिए किसी उम्मीदवार के पक्ष में प्रचार करने के लिए अथवा अपने परिवार के किसी सदस्य के स्वामित्व अथवा उसके द्वारा संचालित बीमा एजेंसी, कमीशन एजेंसी आदि के किसी व्यापार को बढ़ावा देने के उद्देश्य के से पक्ष में प्रचार करने हेतु भी आपको अपने डिपार्टमेंट या सरकार से परमिशन लेनी पड़ेगी किसी एक कर्मचारी को। किसी गैर सरकारी सार्वजनिक निकाय अथवा व्यक्ति के लिए किए गए कार्य हेतु शुल्क प्राप्त करने हेतु भी अपने डिपार्टमेंट या सरकार से किसी एक केंद्रीय कर्मचारी को परमिशन लेने की आवश्यकता पड़ती है। बात करते हैं सोलहवां कार्य, किसी शैक्षणिक संस्थान में अंशकालिक व्याख्याता पद स्वीकार करने हेतु जो नियमित लाभ प्रदान लाभप्रद व्यवसाय की तरह है, उसके लिए भी आपको अपने डिपार्टमेंट से परमिशन लेनी पड़ेगी। बार एसोसिएशन में स्वयं को अधिवक्ता के रूप में नामांकित नामांकित करने हेतु इस शर्त के अधीन सरकारी कर्मचारी उस समय तक स्वयं को कानूनी पेशे में सम्मिलित नहीं कर सकता जब तक कि वह सरकारी नौकरी में बना रहेगा। यानी वकील को एक बार एसोसिएशन में रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है और वो वकालत तभी कर पाएगा जब जब वो नौकरी छोड़ देगा। यानी इसके लिए भी सरकार से परमिशन लेनी पड़ेगी। सहकारी संघों में नियमित रूप से प्रदत्त सेवाओं के लिए प्रश्रमिक प्राप्त कर, करने हेतु भी परमिशन लेनी पड़ेगी। किसी भी चिकित्सा पद्धति में पंजीकृत चिकित्सक होने पर पूर्ण रूप से धर्मार्थ पर खाली समय में चिकित्सा व्यवसाय करने हेतु भी अपने डिपार्टमेंट से परमिशन लेनी पड़ेगी। सेवा में होते हुए वाणिज्य रोजगार प्राप्त करने के लिए गैर सरकारी संगठनों के साथ वार्तालाप करने के लिए भी परमिशन की आवश्यकता पड़ती है। सहकारी समितियों, अन्य निकायों में निर्वाचित कार्यालय कार्यालय धारण करने हेतु भी परमिशन की विभाग से आवश्यकता पड़ती है। प्रत्यक्ष रूप से अथवा मुख्तारनामा के माध्यम से पट्टा द्वारा बंधक रखकर खरीद, बिक्री, उपहार तथा अन्यथा या स्वयं के नाम या अथवा अपने परिवार के किसी सदस्य के, के नाम से कोई अचल संपत्ति खरीदता है, निपटान करने हेतु उपरोक्त लेन देन किसी ऐसे व्यक्ति के साथ जिसका सरकारी कर्मचारी के साथ कार्यालयीन व्यवहार है तो इस कार्य के लिए भी परमिशन लेने की आवश्यकता पड़ती है। निहित राशि पर ध्यान दिए बिना जहां अचल संपत्ति के संबंध में सामग्री की खरीद या किसी मरम्मत या गौण निर्माण कार्य संबंधी संविदा के बारे में लेन देन किसी ऐसे व्यक्ति के साथ होता है जिसके साथ संबंधित सरकारी कर्मचारी का कार्यालयीन व्यवहार होता है तो इस संबंध में सूचना दी जानी चाहिए। अचल संपत्ति के संबंध में मरम्मत और गौण बदलावों पर कर्मचारी के दो माह के मूल वेतन से अधिक व्यय का अनुमान हो तो आहरण के संबंध में भी सूचना देना आवश्यक है, यानी इस पर कार्य के लिए भी आपको परमिशन की आवश्यकता पड़ती है। चल संपत्ति का लेन देन करने हेतु यदि इसका मूल्य नियमित सीमा से अधिक होता है और यदि लेन देन किसी ऐसे व्यक्ति के साथ है जिसका सरकारी कर्मचारी के साथ कार्यालयीन व्यवहार है तो इस परमिशन लेनी पड़ेगी। स्वयं के नाम या अपने परिवार के किसी सदस्य के नाम पर भारत के बाहर अवस्थित किसी भी अचल संपत्ति की खरीद, बंधक, पट्टा, उपहार अथवा अन्य अन्यथा अर्जित करने हेतु भी परमिशन की आवश्यकता पड़ती है। स्वयं के नाम पर परिवार के किसी सदस्य के नाम से भारत के बाहर किसी स्थित किसी भी अचल संपत्ति जिसके द्वारा अर्जित किया गया हो या रखा हुआ हो को विक्रय, बंधक, उपहार अथवा अन्यथा कोई पट्टा प्रदान कर, कर उसे निपटान हेतु भी परमिशन की आवश्यकता पड़ती है। किसी विदेशी सरकार, विदेशी विदेशी सरकार, विदेशी संगठन, संस्था के साथ किसी भी प्रकार का लेन देन करने हेतु भी आपको परमिशन की आवश्यकता पड़ती है। इसी प्रकार अन्य जो कार्य हैं जो 25 पर आपको वीडियो स्क्रीन पर दिखाई पड़ रहे होंगे, अत्यंत प्रतिकूल आलोचनात्मक विषय के मामले अथवा निंदात्मक किसी कार्य कार्यालय कार्यालय में दोषमुक्त सिद्ध करने के लिए भी किसी न्यायालय अथवा प्रेस की शरण लेने हेतु भी आपको परमिशन की आवश्यकता पड़ती है। विदेशों में विदेशी नागरिकों, विदेशी राजनयिकों के साथ ठहरने हेतु भी आपको परमिशन की अपने डिपार्टमेंट से ज़रूरत पड़ेगी। भारतीय संस्कृति सांस्कृतिक संगठन का सदस्य बनने, उनके क्रियाकलापों में सक्रिय रूप से भाग लेने हेतु भी आपको डिपार्टमेंट की आवश्यकता परमिशन की आवश्यकता पड़ती है। उन पेंशन भोगियों के मामले में जो सेवानिवृत्ति से तत्काल पूर्व ग्रुप ग के अधिकारी थे, सेवानिवृत्ति की तारीख के एक वर्ष समाप्त होने से पूर्व किसी वाणिज्य रोजगार को स्वीकार करने हेतु भी आपको अपने डिपार्टमेंट की परमिशन पड़ती है। ये थे सारे जो 28 कृत्य क्रियाकलाप हमने आपको इस वीडियोस के माध्यम से बताए हैं। ये कार्य करने के लिए एक सरकारी कर्मचारी, एक केंद्रीय कर्मचारी को अपने डिपार्टमेंट से पहले परमिशन लेने की आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि बिना परमिशन के आप इस प्रकार के जो ये 28 कार्य आपको बताए गए हैं, ये नियमावली के मुताबिक आपको अपने डिपार्टमेंट से परमिशन लेने की आवश्यकता पड़ती है। यदि आप इन परमिशन नहीं लेते तो आपको कंडक्ट जो आपके कंडक्ट रूल हैं, आचरण नियम हैं, उनके मुताबिक आपको दंडित भी किया जा सकता है आपके विभाग द्वारा। तो इसलिए केंद्रीय कर्मचारी इन सभी क्रियाकलापों का ध्यान रखें। और आज इस वीडियो में यहाँ तक इतना ही। आगे नई वीडियो में मिलते हैं आपको नए अपडेट के साथ, नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।